अब ये सब का टर्न आएगा, अभी तो तेईस बीस बाईस टर्न आएगा ना अभी पी वाई क्यू वाले का। हाँ, सैडल पॉइंट तुमने एफ एक्स जीरो किया है?
हाँ सर किया है सर।
हाँ, क्या आया?
उससे sir sir F F x जो sir two x into two minus y equal to zero आया था, और सर वो उसमें पार्शियल डेरिवेटिव वाई आया था, minus x square minus three y square plus six y plus nine बराबर जीरो।
सॉल्व करो, साइमल्टेनियस सॉल्व करना आता है?
सर एक चीज पूछनी थी।
साइमल्टेनियस सर किया किया था सर उससे, जैसे एक्स वाई की वैल्यू निकाली थी।
क्या क्या आई?
एक सर पहले जैसे जैसे सर पहली इक्वेशन से एक्स इक्वल टू जीरो और x y equal to two आई थी पहली इक्वेशन।
अच्छा,
हाँ सर।
सिर्फ जीरो टू आई है, तो क्रिटिकल पॉइंट इनमें से आएगा तभी तो। अरे भाई तुम्हें क्रिटिकल पॉइंट ही निकालना नहीं आता अभी तक, ये दिक्कत है। कब सीखोगे भाई? तो क्लास में जब करा रहे थे कहाँ थे तब? अभी ये सब दोबारा अभी सॉल्व करा रहा हूँ ना, जो करा रहा हूँ वो कर रहे हो ना। 2023-22 का पेपर 24 का कंप्लीट करो, 23 का कंप्लीट करो, उस ऑर्डर में कंप्लीट करते जाओ। ये नहीं कि मैं उधर तेईस चौबीस कराऊँ तुम कुछ और करो, जब मैं वो कराऊँगा तुम कुछ और करोगे, तो ना इधर कराओगे ना उधर कराओगे, ये है। इसलिए जो चल रहा है उसको फॉलो करो, देन कुछ एक्स्ट्रा कर सकते हो, ये अच्छा है, लेकिन जो क्लास में जो चल रहा है उसको कम से कम ढंग से कंप्लीट कर लो। अब तुम्हें क्रिटिकल पॉइंट ही निकालना नहीं आ रहा, मुझे ऐसा लग रहा है, क्या मतलब है अभी तक क्रिटिकल पॉइंट ही निकालना सीखे नहीं हो। ये क्वेश्चन,
जी।
ये तो बेसिक क्वेश्चन है, बताओ तुम्हें। Four x minus two x y हो गया ये, एफ वाई एक्स के जहाँ वाई है वो जीरो हो जाएगा, वाई के रेस्पेक्ट में ये जीरो हो गया, minus x square minus three y square plus six y plus nine, इसको ज़ीरो पुट करो और इसको भी ज़ीरो पुट करो, तो इसको जब ज़ीरो पुट करोगे एक तो आ जाएगा एक्स बराबर ज़ीरो और सिंप्लीफाई करेंगे तो
वाई इक्वल टू
ठीक है यहाँ तक। अब इसको कौन सॉल्व करेगा, इसमें एक्स को ज़ीरो रखो और वाई निकालो क्या आएगा, तो एक्स को जब ज़ीरो रखा तो वाई निकालो यहाँ से, तो इसमें एक्स को वहाँ तो आ गया था, एक्स को इसमें अब ज़ीरो रख रहे हैं तो वाई क्या आएगा, सारे क्रिटिकल पॉइंट निकाले हो एक तो।
सर वो पहली वाली इक्वेशन ही सॉल्व कर आ गया।
अरे दूसरी वाली कौन करेगा एग्जाम में? तुम्हारे एग्जाम में मैं थोड़ी करने आऊँगा एक्चुअल एग्जाम में, वो तुम्हें ही करना है ना। तो सॉल्व करोगे तभी तो आंसर आएगा, आधा अधूरा करोगे एग्जाम में आंसर ही नहीं आया, कोई मेहनत ही टाइम बर्बाद होगा। जब कर रहे हो तो पूरा करोगे ना। यहाँ आएगा तुमने आधे सॉल्व किए, पूछ लिए डाउट क्लास, चलो पूछ लेते हैं, लेकिन एग्जाम में ऐसा थोड़ी होगा, एग्जाम में तो पूरा तुम्हें ही करना है, तो ट्राई करोगे तभी तो होगा। इसको सॉल्व करो, इस इक्वेशन को क्या आएगा, थ्री से डिवाइड कर देते हैं माइनस थ्री से, y square minus two y, differentiation सही किया ना, पहले चेक करो फंक्शन सही लिखा है मैंने, और उसके बाद डिफरेंशिएशन सही किया ना, यानी कि जो भी कर रहे हैं सही है, तो चेक कर लो इसको।
हाँ सर सही।
सो सिंप्लीफाई करो इसको, थ्री से डिवाइड करो, y square minus two y minus three zero, इसको फैक्टराइज कर पाओगे, कितना आएगा, y minus three y plus one. तो ये सब सॉल्व करना आना चाहिए। यहाँ से ये आ गया, तो जब x zero है तो y की वैल्यू ये है, तो इसका मतलब हो गया कि हमारे पॉइंट्स आ गए, एक पॉइंट है zero three zero minus one, ये तब है जब x को जीरो रखा था, ये दो क्रिटिकल पॉइंट मिले। आगे और भी कंडीशन, ये तो इससे मिला, अब इसको पुट करना है, y को टू रखो इसी इक्वेशन में, तो जब y को टू रखो, y को टू रखना है इस इक्वेशन में, y को टू रखो तो कितना आएगा, माइनस एक्स स्क्वायर, y को टू रखो भाई, बताओ क्या आएगा। अरे भाई तुम्हें इतना भी कैलकुलेशन नहीं करना आ रहा है, हद है यार।
Plus minus three, plus minus three आ रहा है
तो क्या क्रिटिकल पॉइंट आ गया, three comma two minus three comma two, तो मेरे पास चार क्रिटिकल पॉइंट आए, three two minus three two, ये है। अब बताओ कैसे चेक करते हैं कि ये पॉइंट ऑफ मैक्सिमा है या पॉइंट ऑफ मिनिमा है या इन्फ्लेक्शन पॉइंट है या, या मतलब वही पॉइंट ऑफ मैक्सिमा मिनिमा या सैडल पॉइंट, कैसे चेक करते हो?
सर। वही सर हेसियन मैट्रिक्स निकाल के आर माइनस।
तो ये कौन, ये कौन करेगा मुझे ये बताओ, तुम मुझसे क्यों पूछ रहे हो फिर, ये कौन करेगा इसको चेक?
सर वो बाय डेफिनेशन सोच रहे थे सर, इसलिए पूछ रहे थे।
अरे बाई क्या डेफिनेशन, कैसे बाई डेफिनेशन करो, what is definition of saddle point?
बताओ क्या डेफिनेशन सैडल पॉइंट का?
तो जहाँ पे ना तो मैक्सिमा हो ना मिनिमा हो।
तो कैसे पता चलेगा तुम्हें? वैसे तो करते रह जाओगे, इतना टाइम थोड़ी है। पहले जो हमारे पास थ्योरम्स हैं वो लगाएंगे ना, जब थ्योरम्स फेल होते हैं तो उस पर जाएंगे कि तुम पहले ही वहाँ से शुरू हो गए। डेफिनेशन से सॉल्व करने में तुम्हें सालों लग जाएगा, तब भी नहीं हो पाएगा कई बार। तो डेफिनेशन कई बार इतना ट्रिवियल थोड़ी होता है कि जो तुम कर रहे हो। भाई जो प्रोसीजर तुम्हें बताया गया उसको फॉलो करो ना, वो थ्योरम्स इसलिए तो होते हैं हेल्प के लिए। तुम निकालो R S T R T minus S square, check करो, उससे पता चल जाएगा। जब थ्योरम फेल होगा तो हम सोचेंगे एक ऑल्टरनेटिव वे क्या है। तुम आसान रास्ता छोड़ के मुश्किल रास्ते भटक रहे हो। पूरे एग्जाम में एक, एक ही क्वेश्चन होगा तीन घंटे में JAM में, अगर ऐसे करने लगे तो। और वो भी नहीं होगा, वो भी आंसर नहीं आएगा अगर ऐसे करने लगे तो। तो समझो ना कि टाइम कैसे सेव होगा एग्जाम में, कैसे हम कम टाइम में ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करो। अब तुम आधा क्रिटिकल पॉइंट निकाल के ही छोड़ दिए क्वेश्चन, तुम क्रिटिकल पॉइंट भी नहीं निकाल पाए और उसी में डेफिनेशन लगा रहे हो। जब क्रिटिकल पॉइंट आया ही नहीं तो कैसे डेफिनेशन लगा रहे हो तुम? Point of maxima, point of minima या सैडल पॉइंट होने के लिए क्रिटिकल पॉइंट होना नेसेसरी है। कोई ऐसा पॉइंट जो क्रिटिकल पॉइंट नहीं हो, सैडल पॉइंट हो भी नहीं सकता। तो पहले तो क्रिटिकल पॉइंट तुम्हारे पास होगा तभी तो तुम चेक करोगे सैडल है कि नहीं है, क्योंकि क्रिटिकल पॉइंट में भी पॉइंट ऑफ मैक्सिमा, मिनिमा और सैडल पॉइंट। तो पहले क्रिटिकल पॉइंट तुम नहीं निकाल पा रहे हो ना निकाल रहे हो। एनीवे कंप्लीट कर पाओगे आगे?
यस सर।
हाँ करो उसको, आर टी माइनस एस स्क्वायर निकालो, आर एस टी निकालो, आर टी में जो तरीका उससे करो, जब ना हो तो आगे पूछो, सिर्फ डेफिनेशन सीधा क्यों करने लगे? कंप्लीट करो, नहीं हो रहा तो पूछो। इसको अभी कंप्लीट कर लो, और अभी नहीं आ रहा तो अभी पूछो जब तक किसी।
सर एक डाउट पूछो।